15 अगस 2015 को शुरू हुई मोधी सरकार की स्कीम स्टार्टप इंडिया की शुरवाद जोरो शुरो से हुई थी लेकिन इसकी रफ्तार में तेजी का सलसला थमसा गया है देश में निवेश और नए कमपनियों के स्थापना का डेटा मोहिया कराने वाली कमपनी ट्रेक्शन के एक सर्वे में दावा किया गया है कि देश में नई फर्म खुलने की संख्या अब कम हो गई है एक सर्वे के मुताबिक 2016 के बाद से ही नए स्टार्ट अप्स के शुरू होने के संख्या में किरावट का दौर चारी है 2019 में तो नए स्टार्ट अप्स का आकड़ा सबसे कम रहा है 2019 में सबसे कम इसलिए रहा है 2016 में दिमोनेटाइजिशन हुआ प्राब्लम हुआ मार्कित के अंदर जो नए एफसी के रूल जायर उसके हिसाब से मनी लेंडिंग की प्राब्लम हो गई स्टार्ट अप्स के लिए आईडियास सबके पास होते हैं आईडियास रोज आते हैं लेकिन अगर फंड्स ही नहीं हैं तो कोई भी स्टार्टप ग्रो नहीं कर सकता किसी भी स्टार्टप के कमटी को ग्रो करने के लिए फंड्स चाहिए होते हैं फंड्स की प्रॉब्लम 2016 से लगातार चल रही है स्टार्टप स्योजना के लिए केवल पहला साल यानि 2015 ही हिट साबित हुआ था 2015 में 16,727 ने स्टार्टप की शुरुआत हुई थी लेकिन उसके बाद से लगातार गिरावठी देखने को मिली है इसके अगले साल 2016 में 12,860 ने स्टार्टप की शुरुआत हुई थी 2017 में कुल 8,741 स्टार्टप शुरु हुए थे वहीं 2018 में 8,409 स्टार्टप की शुरुआत हुई थी याकड़ा 2019 में बेहत तेजी से कम हुआ है और पिछले साल केवल 5,462 ने स्टार्टप शुरु हुए यानि 2019 में 2018 के मुकाबले 35 फीस दी कम स्टार्टप शुरु हुए ने स्टार्टप की संक्या में ये कमी केवल किसी एक सेक्टर में नहीं बलकि सभी सेक्टर्स में देखने को मिली है फिंटेक यानि फाइनेशल टेकनलोजी से लेकर रिटेल तक के कारोबार में नई कमपनियों और नए कारोबारियों के एंट्री में बड़ी गिरावट दर्च के गई है जानकारों के मताबिक 2014 में नई सरकार बनने के बाद स्टार्टप इंडिया के तहट नए कमपनियों के एंट्री को बड़ा प्रोथ साहर मिला था इसके अलावा फंडिंग भी खूब हो रही थी लेकिन अब स्टार्टप के बीच कॉंपेटिशन काफी बढ़ गया है इसके अलावा हर आइडिया को फंडिंग नहीं मिल पा रही है ऐसे में नए स्टार्टप के स्थापना में कमी देखनी को मिल रही है स्टार्टप्स को रोजगार के लिहासे भी एक अच्छा विकल बताय जा रहा था लेकिन इसकी रेफ़तार सोच तो रहने से नए रोजगार पैदा होने की स्पीड भी कम है नौकरियों के मोर्चे पर वैसे भी संकट गहराता जा रहा है EASIC के अकड़ों के मताबिक पिछले साल दुसंबर में दो लाक नौकरियों में कमी आने की बाद सामने आई है पिछले साल दुसंबर में करीब 12.67 लाक नौकरियां पैदा हुई इसमें एक महीने पहले नवंबर 2019 में 14.59 लाक नौकरियां पैदा हुई थी इस हिसाब से एक महीने में करीब एक दोशमलम नौ दो लाख नौकरिया में कमी है ये रोज़गार की मोचे पर अच्छी खबर नहीं है स्टार्ट अप और MSME सेक्टर की कमजोरी से बेरोज़गारी बढ़ रही है ऐसे में जरूरत यही है कि स्टार्ट अप और MSME को बढ़ावा देकर रोज़गार बढ़ाया जाए जोसे अर्थ विस्ता का पहिया भी तेज़े से घूमना शुरू कर देगा